Hello students, welcome back to my YouTube channel Usha Sangwan English Wali. और सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोग मेरी वीडियो वॉच करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं। Thank you so much for your cooperation, for your support, for your love. तो बेटा आज जो मैं यहाँ पर बहुत लंबी वीडियो नहीं रहेगी, बहुत छोटी सी वीडियो रहेगी, जिसके अंदर मैं आप लोगों को आज ये बताना चाहूँगी कि सीबीएसई ने 23-24 जो सेशन है हमारा 23-24 सेशन के लिए कुछ सब्जेक्ट्स के अंदर चेंजेस कर दिए हैं। जैसे अगर मैं ये बात करूँ कि टेंथ की इंग्लिश, टेंथ की इंग्लिश के अंदर क्या कर दिया गया है कि पहले communicative को हटा दिया गया था। अगर कोई स्टूडेंट जिनके बहन भाई पढ़ रहे होंगे एट इयर्स बैक हमारे पास communicative ही था। उसके बाद में क्या हुआ, लैंग्वेज एंड लिटरेचर को कंपलसरी कर दिया, ये ड्यूरिंग कोविड, कोविड से जस्ट बिफोर, और उसके बाद में कोरोना के भी काफ़ी इफेक्ट आए उसकी वजह से भी। तो लैंग्वेज एंड लिटरेचर है वो थोड़ा सा लिटिल बिट इजी है, और जो communicative है, communicative is little bit tough, ये तो फैक्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो यहाँ पर अभी थोड़ी कसमकस चल रही है क्योंकि सीबीएसई को क्या करना है, सीबीएसई क्या आपको जैसे कि पता है कि 35 इयर्स के बाद में यशपाल कमेटी ने जो हमारा क्या करा था, ten plus two plus three eighty six के अंदर ये हमारी एजुकेशन पॉलिसी थी, और उस पॉलिसी को आफ्टर 35 और 36 ईयर के बाद में इसको चेंज किया जा रहा है, जो अब रहेगी हमारी five plus three plus three plus four. Five का मतलब क्या रहेगा आपका, ये प्री प्राइमरी वाली क्लास, प्लस थ्री का मतलब क्या रहेगा, फिफ्थ तक। Five pre nursery, nursery, KG, वेजी, सेकंड क्लास तक, प्लस थ्री मतलब अप टू फिफ्थ क्लास तक, plus three six seventh eighth, plus four जिसमें क्या रहेगा आपका नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्व। 2020 के अंदर जब ये डिसाइडेड था, क्योंकि उस टाइम कोरोना आ गया था और कोरोना आ-, आने के बाद में ये हो गया था कि हम करेंगे। अब धीरे धीरे आपने देखा होगा कि एनईपी को वो इम्प्लीमेंटेड करते जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं, लास्ट ईयर जैसे उन्होंने एक सी यू ई टी का एग्जाम करा, अब धीरे धीरे आने वाले टाइम के अंदर जैसे पहले सी बी एस ई नीट का और इन एग्जाम को कंडक्ट करती थी, फिर एन टी ए को दिया, नेशनल टेस्टिंग एलिजिबिलिटी है जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको काम दिया। अब धीरे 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 क्या कर रहे हैं वो इनमें चेंजेज ला करके टोटल जो रहेगा वो हमारा सी यू ई टी के ऊपर कर देंगे। और इसके साथ में ही ये क्या कर रहे हैं, एन ई पी को एक साथ में इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर और ये सब अवेलेबल नहीं हो सकते, क्योंकि इसको करने में ना काफ़ी कसमकस की ज़रूरत है, मतलब काफ़ी बड़ा हमें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। तो इसके लिए वो धीरे धीरे स्टेप वाइज स्टेप वाइज चालू करते जा रहे हैं। इसके अंदर जैसे एमसीक्यू का ऐड करना, केस बेस्ड स्टडी को ऐड करना, तो इसी तरह से इस साल टेंथ की जो इंग्लिश है, वैसे फिफ्थ ऑफ अप्रैल का इसका डिसीजन फुल एंड फाइनल हो जाएगा कि लैंग्वेज एंड लिटरेचर को रखना है या नहीं रखना, लेकिन communicative is back, ये कंफर्म्ड है कि communicative जो था ना हमारा टेंथ क्लास के अंदर, तो नाइन्थ के अंदर तो मोस्टली स्कूलों के अंदर ये कम मतलब ज़रूरी हो गया है कि हमें क्या करना है, हमें communicative को ऐड करना है, क्योंकि अब हमें नेक्स्ट ईयर में जो हमारे बच्चे टेंथ में आएंगे, बोर्ड के अंदर जाएंगे, तो तेईस से तो सिलेबस वैसे ही सारा का सारा चेंज हो रहा है, तो उसके अंदर इसको ऐड ऑन करना। और इस बार जो टेंथ की इंग्लिश है उसके लिए भी मोस्टली स्कूल ने जो है ना communicative को ही क्या कर रहे हैं, वो ऑप्ट कर रहे हैं। अब लैंग्वेज और लिटरेचर को साइमल्टेनियसली अभी रखेंगे या नहीं रखेंगे, इस विषय के ऊपर अभी कोई भी चर्चा नहीं हुई है और ये फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक मोस्ट ऑफ the मतलब एक्सपेक्टेशन है कि ये हो जाएगा। दूसरी बात, जो हमारे टेंथ के अंदर बायोलॉजी है, इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है और केमिस्ट्री है, इन सब्जेक्ट के अंदर भी चेंजेज आने की संभावना है, लेकिन अभी फुल एंड फाइनल नहीं हुआ। ये लास्ट टाइम का डिसीजन है, जैसे वो बोलते हैं ना at the eleventh hour, at the eleventh hour के ऊपर जो डिसीजन होता ना लास्ट मोमेंट के अंदर, आपने देखा होगा सीबीएसई ने फटाफट एक सर्कुलर जारी करा अभी अठारह उन्नीस मार्च को कि जो है ना कोई भी स्कूल जो है ना ये नहीं करेगा। सत्रह मार्च को, सत्रह मार्च को सीबीएसई ने एक सर्कुलर जारी करा कि जितने भी private school, aided government school हैं वो जो है ना क्या करेंगे, सेशन को अप्रैल से पहले शुरू नहीं करेंगे, फर्स्ट अप्रैल से पहले शुरू नहीं करेंगे, अदरवाइज़ बहुत से प्राइवेट स्कूलों में शुरू हो जाता है। तो इन सब चीज़ों के लिए और आज की जो वीडियो थी उसका जो मेरा मेन मोटिव था वो ये बताना था कि बच्चे communicative को रखें, क्योंकि टेंथ के अंदर तो communicative वापस आ गई है हमारी, और बाकी जो डिसीजंस रहेंगे वो फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक इसका डिसीजन हो जाएगा कि क्या रहता है। चेंजेज टेंथ ट्वेल्थ में भी संभावना है, कितने चेंजेज होते हैं कुछ कह नहीं सकते। नमस्कार।